नमस्कार नहीं welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ अब तक आप लोगों ने सोशल मीडिया पे देख लिया होगा कि china में खून की बहुत ज़्यादा कमी हो चुकी है। यहाँ पे आप देख पाओगे China provinces warn of blood shortage as covid infection surge. बताया जा रहा है कि सिर्फ तीन दिन का खून china के blood बैंक्स में बचा है। उसके बाद china में डेथ्स बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है क्योंकि जो blood डोनर्स हैं ये आगे नहीं आ रहे। Now obviously ये सारी बातें china में सेंसर की जा रही है, मगर अब मुझे इस बात की खुशी है कि भारत सरकार ना खुल के ओपनली कह रही है कि डब्ल्यू एच ओ ने ना china की वैक्सीन को अप्रूवल पहले दे दिया था, मगर भारत की जो वैक्सीन्स हैं इनको कई महीनों तक लटका के रखा, कई टेस्ट किए, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज करी, तब जाकर हमारी जो होममेड वैक्सीन्स हैं उनको डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल दिया। इससे हमको पता लगता है कि china का कितना इन्फ्लुएंस था डब्ल्यू एच ओ पर और डब्ल्यू एच ओ ने भी किस तरीके से china की कमजोर वैक्सीन को अप्रूव कर दिया। और आज के समय ना सिर्फ china, कई अफ्रीकी देश, पाकिस्तान जैसे देश, कई कंट्रीज हैं जिन्होंने china की साइनोवैक लगवाई और उनकी आबादी को प्रॉपर इम्यूनिटी मिली नहीं है। और ये बात बोली किसने है? हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने हाल ही में ये कहा कि कई देश थे दुनिया भर में इंक्लूडिंग china जिनको डब्ल्यू एच ओ का अप्रूवल पहले मिल गया, इनकी covid वैक्सीन को पहले भारत से अप्रूवल मिल गया था, मगर आज के समय हम देख रहे हैं कि इनके देश में वापस पैंडेमिक खड़ा हो चुका है। इन्होंने ये ऐड किया कि हम china के बारे में ऐसे बात नहीं कर रहे कि देखो वहां पर बर्बादी आ गई, फिर से पेंडेमिक आ गया, हम खुशी से बात नहीं कर रहे, मगर कहीं ना कहीं क्वेश्चन तो यहाँ पर रेज होते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने कैसे china की वैक्सीन को अप्रूवल पहले दे दिया और भारत की वैक्सीन को कई महीनों तक वेट करवा के रखा। मैं चाहता हूं जो इनकी एक छोटी सी वीडियो है एक मिनट की, ये आप देखें। ये पहली बार है जब भारत सरकार की किसी मिनिस्टर ने china के पेंडेमिक के बारे में खुल के बात बोली है।
As different from what is happening today in China. I'm saying it not as if I'm boasting about us, and I'm not saying it as though, oh, look at them, they're suffering. Not at all. Medical education, medical services, people and their health and preventive care, all of which benefit from learning from one another. And therefore, I'm taking at this instance what is developing in various different parts of the world where, in spite of the vaccines that they had, and at one point in time, they were given even approvals by the WHO much earlier than we could get our approvals. If I'm right with the date, even by May, June, the Chinese vaccines had obtained their approvals from the WHO, whereas ours, which went through repeated trials and tests and also so many different scrutiny of compliance, Obtained the WHO approval only in November.
ये बहुत बहुत अच्छी बात है कि ना सिर्फ हमारे मिनिस्टर्स ओपनली इसके बारे में बात कर रहे हैं, आप देखोगे जिन्होंने ट्वीट भी करी है ना अपने ऑफिशियल हैंडल से, निर्मला सीतारमन ऑफिस, वहां पर ये tweet word by word mention भी करी है, china का नाम भी प्रॉपरली यहाँ पर लिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगेन मैं ये नहीं कहूँगा कि china के साथ जो हो रहा है इसको देखकर हम खुश हैं वगैरह। आप सोच कर देखो फ्यूचर में कभी पेंडेमिक आता है उस वक्त क्या हम डब्ल्यू एच ओ पर प्रॉपरली भरोसा कर पाएंगे डब्ल्यू एच ओ की इस परफॉर्मेंस के बेसिस पर? तो कहीं ना कहीं देखिए जांच पड़ताल होनी चाहिए कि डब्ल्यू एच ओ ने इतनी जल्दी china की साइनोवैक को अप्रूव क्यों कर दिया और बाकी वैक्सीन्स को इतनी देरी क्यों लग गई। मगर ऑब्वियसली यहाँ पे आप एक सवाल पूछ सकते हो कि वेट, covid पेशेंट्स को blood की आवश्यकता होती है? देखिए यूजुअली तो नहीं होती, कुछ रेयर केसेस हो उसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता, मगर यहाँ पर मेन इशू ये है, ये जो बाय the way trend है ये हमने दुनिया भर में देखा था जब डेल्टा और ओमिक्रॉन इनिशियली आए थे। उस वक्त अमेरिकन रेड क्रॉस सोसाइटी ने यह कहा था, इवन यूएसए में भी blood shortage हो गई थी क्योंकि ओमिक्रॉन की वजह से ना जो blood डोनर्स हैं वो सामने आ नहीं रहे थे। अमेरिकन रेड क्रॉस ने उस वक्त ये कहा था जनवरी 2022 में कि American Red Cross is facing a national blood crisis, its worst blood shortage in over a decade. 10 साल में कभी यूएसए ने ऐसी blood shortage एक्सपीरियंस करी नहीं और इसका मेन रीजन यही है कि यूजुअली जो लोग सामने आते हैं अपना blood डोनेट करने के लिए वो लोग डरे हुए थे हॉस्पिटल से बाहर निकलने से कि covid ना हो जाए, इन्फेक्शन ना हो जाए। और आप खुद सोच कर देखिए, एक पेंडेमिक के टाइम में जब नए नए वेरिएंट्स आ रहे हैं तो आपका blood निकाला जाएगा, नीडल डलेगी आपकी आर्म में, इस सब को लेकर कई लोग कंफर्टेबल होते नहीं है। तो इसलिए blood डोनर की जो संख्या है यूएसए में ये 10% गिर गई थी। ये जनवरी की बात कर रहा हूँ, आने वाले कुछ और महीनों में जो ये blood shortage है ये लगातार बढ़ती गई थी। सेम केस हुआ था यूरोप में, रशिया में, जापान में, हर जगह blood की shortage हुई। मगर china में हम देख रहे हैं कि blood shortage पीक पे है। रीजन इसका पता है क्या है? रीजन है china की जीरो covid पॉलिसी। मान लीजिए एक आदमी जाता है blood डोनेट करने के लिए, पहले उसका covid टेस्ट करवाएंगे, अगर वो निकल गया covid पॉजिटिव तो सरकार उसके बाद इतनी रिस्ट्रिक्शन लगा देती है, उस आदमी को अपने ही घर में एक बार को ब्लॉक कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा कि कई लोग सोच रहे हैं कि घर में ही रहो, blood डोनेट करने के लिए बाहर जाओ ही मत। उसके अलावा देखिए एक छोटा सा यहाँ पर इम्पैक्ट आता है सर्दी का भी। china में भी इस वक्त भीषण सर्दी पड़ रही है, उस वजह से भी कई लोग बाहर नहीं निकल रहे। और फिर फाइनल रीजन यहाँ पर खून की कमी का है, china के खून में ही कमी है। समझाता हूँ आपको इसका ये बोलने का रीजन क्या है। देखो, दुनिया में सबसे ज़्यादा यूनिवर्सल blood ग्रुप कौन सा है? आप कहोगे ओ, मगर इसका ज़्यादा स्पेसिफिक आंसर है O negative. American Red Cross की जो वेबसाइट है, डब्ल्यू एच ओ की वेबसाइट है, जहां भी जाकर देखो वहां पर लिखा होगा टाइप ओ नेगेटिव, पॉजिटिव नहीं, टाइप ओ नेगेटिव ये है अल्टीमेट यूनिवर्सल blood ग्रुप। अगर किसी आदमी का blood ग्रुप है ओ नेगेटिव तो वो बाकी जो बहुत सारे blood ग्रुप्स हैं उन सबको दे सकता है blood. और यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है कि जो अमेरिकन रेड क्रॉस सोसाइटी है ना, वो हमेशा कोशिश करती है कि मैक्सिमम इनके पास ओ नेगेटिव का blood हो। यहाँ पे आप देख पाओगे जब भी खून की कमी पड़ती है ना हॉस्पिटल्स में और जगह, तो ओ नेगेटिव की सप्लाई सबसे पहले खत्म होती है बिकॉज ऑफ इट्स यूनिवर्सैलिटी। वैसे ओ पॉजिटिव की बात करें तो ये भी काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद है। ओ पॉजिटिव वाला जो blood ग्रुप है ये blood दे सकता है ए प्लस को, बी प्लस को, ओ प्लस को, ए बी प्लस को, मगर बहुत सारे blood ग्रुप हैं जिनको ओ पॉजिटिव का blood आप नहीं दे सकते, तो अल्टीमेटली आपको चाहिए होता है ओ नेगेटिव। मगर आप जान के हैरान होगे, china उन गिने चुने कंट्रीज में से है जहां पे इनकी आबादी में ओ नेगेटिव वाले लोग बहुत बहुत ज़्यादा कम मिलेंगे। india में आप अगर देखोगे तो हमारी आबादी का तीन से लेकर सात परसेंट है जिनके पास ओ नेगेटिव blood ग्रुप आपको मिलेगा। china में आबादी पता है कितनी है? ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट। मतलब कि आप मान के चल लीजिए भारत में दस से बीस गुना ज़्यादा लोग हैं जिनके पास ओ नेगेटिव blood ग्रुप है। तो ये अपने आप में बहुत ही बड़ा एडवांटेज है india का, और मैं कहूँगा इवन बाकी कंट्रीज़ का भी। china में आप कह लीजिए हिस्टोरिकल रीजन की वजह से परहैप्स इनके यहाँ कभी ये blood ग्रुप डेवलप हुआ नहीं है, तो वैसे ही यूनिवर्सल blood ग्रुप कम है, फिर इनके यहाँ covid फैल गया, हॉस्पिटल में जाने से आम आदमी डर रहा है। तो china के लिए प्रॉब्लम यह है कि एक बार एक प्रॉपर blood shortage अगर बन गई तो उसके बाद covid के अलावा बाकी जो और सारी बीमारियां हैं ना, जहां पे आपको कॉन्स्टेंटली blood की सप्लाई चाहिए होती है पेशेंट के लिए, वहां पर भी बहुत सारी डेथ्स china को देखनी होंगी। और इस वजह से आप इमेजिन कर सकते हो कि china के पूरे हेल्थ केयर सेक्टर पे ना इतना दबाव आ रहा है, डॉक्टर्स की इतनी ज़्यादा कमी है, पेशेंट्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं कि अब ना china एक बहुत बड़ी मूर्खता करने पे आ चुका है। और मैं आपको ये बता दूं, दूर से अभी जो चीज़ आपको मैं दिखाऊंगा ना, आपको लगेगा वाह हाउ मॉडर्न, मगर मैं आपको ये बता दूं ये आइडिया इतना डिजास्टरस साबित हो सकता है, कई लोग हो सकता है कि बुरी तरीके से और ज़रा बीमार हो जाएं। china क्या कर रहा है यहाँ पर, कॉल सेंटर पे से ना इंटरनेट हॉस्पिटल चला रहा है। एक दिखाता हूं आपको, ये है जी china का इंटरनेट हॉस्पिटल, लिटरली लिखा हुआ है, इधर देखो यहाँ पे लिखा हुआ है इंटरनेट हॉस्पिटल। क्या करते हैं जी, इन्होंने एक आप कह लो कॉल सेंटर साहब बना लिया है, वहां पे कुछ मेडिकल प्रोफेशनल्स बिठा दिए और ये लोग डायरेक्टली लोगों से स्काइप के जरिए, जूम के जरिए या फिर जो भी ये लोग यूज़ करते हैं सॉफ्टवेयर, उसके जरिए बात करते हैं। और डॉक्टर्स जो बहुत ही ज़्यादा सीरियस मेडिसिन होती हैं, जिन्हें डॉक्टर इन पर्सन ही देते हैं, उसके बारे में लिख के दे देते हैं कि जाओ ये मेडिसिन लो, कनूला लगाओ और ये मेडिसिन अपने blood में डालनी स्टार्ट करो। ये सब चीज़ें तुम खुद करोगे अपने घर में। यहाँ पे अंकल जी जो बैठे हैं ये आपको वीडियो कैमरा के जरिए बताएंगे क्या आप सही कर रहे हो, क्या आप गलत कर रहे हो। आप इमेजिन कर सकते हैं कितना बड़ा डिजास्टरस मूव है ये। मगर आप कह लीजिए मजबूरी china की इतनी है कि इनको ये सब करना पड़ेगा, नहीं तो इनकी बहुत ही बड़ी आबादी हेल्थ केयर से वंचित रह जाएगी। तो जो भी china में हो रहा है लेसन है दुनिया के लिए। हमको अपने देश में इंटरनेट हॉस्पिटल नहीं खुलवाने। हम लोग ऑब्वियसली यही चाहेंगे कि देश में पेंडेमिक कंट्रोल रहे और इसलिए एक बहुत अच्छी news ये आई है कि china, जापान, हांगकांग, थाईलैंड, ये सब जो कंट्रीज़ हैं, इनसे जो भी यात्री भारत में आएंगे इनको covid नेगेटिव टेस्ट दिखाना होगा, तभी भारत में इनकी एंट्री होगी। हालांकि मैं बोलूंगा कि ये जो निर्णय है पहले ले लेते सही रहता, एटलीस्ट अब ये चिंता तो नहीं है कि china के नागरिक बिना किसी टेस्ट के सीधा india में एंट्री कर लेंगे। We are somewhat safer. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, any examination, comment section में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगी list. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc के लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का upsc कोर्स। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्लस पर और यहाँ पे जो भी प्राइसेस लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पे आपको कोड यूज़ करना है PD10 और अपने आप प्राइसेस गिरना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money, so use the code PD10 and start saving money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.